मीन राशि, देखिए मीन राशि वालों का जो मन है, मन की स्थिति अभी थोड़ी कंफ्यूजन में, भ्रम जैसी बनी हुई है, भ्रम की अवस्था बनी हुई है, थोड़ा कंफ्यूजन में दिख रहा है। आपका ये कंफ्यूजन दूर हो सकता है, आपका यह भ्रम दूर हो सकता है अगर आप अपनी पत्नी से सलाह लें या किसी अनुभवी व्यक्ति से सलाह लें तो आपका ये भ्रम का स्थिति बना हुआ है ना, यह स्थिति दूर हो सकती है। रिश्तेदार को किसी प्रकार का धन लाभ होते हुए दिख रहा है, आपके रिश्तेदारों को जो भी है वो, और अभी शत्रु आपको परेशान नहीं कर पाएंगे, वो परेशान करेंगे भी तो आप परेशान महसूस अभी नहीं होंगे। आपके मन की स्थिति अभी अच्छी बनी हुई है। जिस घर में आप रहते हैं उस घर के सारे लोग अभी स्वस्थ दिख रहे हैं, खुश दिख रहे हैं। संतान भी जो है आपकी वो अभी काफी प्रसन्न दिख रही है, मानसिक रूप से बैलेंस दिख रही है। अभी जो संतान है ना आपकी, वो संतान जो है 18 फरवरी के बाद हो सकता है किसी कार्य को करना, किसी नए कार्य को करना शुरू करें, कुछ ऐसी स्थिति दिख रही है। अभी फिलहाल उनके मन की जो अवस्था है वो काफी बैलेंस है। जिन लोगों ने किसी प्रकार का कोई लोन लिया हुआ था या कर्ज लिया हुआ था, वो लोन चुकता हुआ दिखाई दे रहा है। लोन का जो भार है वो थोड़ा कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। फिलहाल जो जीवन साथी है आपका, उनका मन काफी भटका भटका सा दिख रहा है, ऐसी स्थिति दिख रही है। और ऐसा लगता है कि जीवन साथी को आपका सहयोग चाहिए। अगर जीवन साथी आपसे किसी प्रकार की हेल्प मांगे तो आप उनकी हेल्प कर सकते हैं। बाकी और किसी प्रकार की स्थिति को पैदा होने मत दीजिएगा जीवन साथी के साथ। वो किसी कार्य में लगे हुए हैं या थोड़ा भटके हुए दिख रहे हैं, उन्हें थोड़ा समय दे दीजिए ताकि वो अपने मन को संभाल सकें। ऐसा लगता है कि कुछ पूजा पाठ, हवन या धार्मिक कार्य घर में हो सकता है या आप किसी मंदिर वगैरह में जा सकते हैं, ऐसा दिखता है। और ये पूजा जो है विशेष पूजा रहेगी। जो लोग भी फैशन या ब्यूटी इंडस्ट्री के हिस्सा हैं या जॉब करते हैं, उनके लिए अच्छा समय अभी दिख रहा है। और मीन राशि वाले जो लोग हैं उनके लिए कुछ ऐसा ऐसी स्थिति दिख रही है कि ऑफिस में कुछ प्रेम प्रसंग का मामला जो है वो पनप सकता है। कुछ इस प्रकार की स्थितियां दिख रही हैं। 18 फरवरी के बाद कुछ अच्छे धन योग बनते हुए दिख रहे हैं आपकी कुंडली में। 18 फरवरी के बाद जो भी प्रयास आपने किया है, जो भी मेहनत आपने की है, उसके फलस्वरूप अच्छे धन योग बनते हुए आपकी कुंडली में दिख रहे हैं। किसी प्रकार का कोई खर्च आपका होगा और वो खर्च को लेकर आप काफी दुखी रहने वाले हैं, टेंस रहने वाले हैं, कुछ ऐसी स्थिति दिख रही है। पैसे तो खर्च होंगे, लेकिन ये पैसा जब खर्च होगा तो वो सुख के बजाय दुख देगा, कुछ टेंशन देगा। तो इस प्रकार का राशिफल है मीन राशि वालों के लिए इस सप्ताह के लिए। अगर आप अपनी कुंडली से संबंधित किसी प्रकार का कोई भी प्रश्न पूछना चाहते हो, जैसे कि आपकी शादी कब होगी या नौकरी कब होगी, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सवाल पूछने के लिए जन्म की तारीख, जन्म का समय और जन्म का स्थान की जानकारी जरूर दीजिएगा। मैं जल्द से जल्द जवाब देने की कोशिश करूंगा। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।